योग के प्राचीनतम ज्ञान को आप सभी जिज्ञासुओं तक अग्रेषित करने के इस प्रयास sanatan hatha yoga में आप सभी का स्वागत है। आज हमारा विषय है जो कि काफ़ी बहुचर्चित भी है, जिसके विषय में काफ़ी प्रश्न भी प्राप्त होते हैं कि असमय समय से पहले अगर हमारे बाल सफ़ेद होने शुरू हो जाते हैं तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, क्या इसके कारण हैं, क्या वो अभ्यास हैं जो कि इसमें विशेष आपको फ़ायदा देंगे। इन सभी विषयों पर हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं उन तीन विषयों पर, उन तीन कारणों पर जिसके कारण सफ़ेद बाल हो जाते हैं समय से पहले, बहुत अधिक ये समस्या बढ़ जाती है। सबसे पहला कारण है अनुवांशिक। ये जो अनुवांशिक कारण है ये थोड़ा सा कठिन हो जाता है। इससे जो सफ़ेद बाल होते हैं उन्हें वापस काला करना ये थोड़ा सा कठिन है, लेकिन इसके आगे के जो विषय हैं, आगे के जो दो बिंदु हैं जिनके कारण से बाल सफ़ेद हो रहे हैं, उनमें सरलता से वापस आप बालों को काला भी कर सकते हैं और रोक भी सकते हैं। लेकिन जो अनुवांशिक कारण है वहां पर भी ये समझ लें कि दीर्घकाल तक अभ्यास किया जाएगा और जब सही सजगता रखी जाएगी, सही पोषण लिया जाएगा तो वहां पर भी आपके सफेद बाल काले हो जाएंगे, भले ही वो अनुवांशिक हो, लेकिन लाभ जरूर पहुंचेगा और ये योगिक पद्धति के माध्यम से ही संभव है। इससे आगे बढ़ते हुए हम बात करते हैं तो दूसरा कारण है पर्यावरण की स्थितियां। अगर आप ऐसी स्थिति में रहते हैं जहां पर निरंतर बालों पर धूप पड़ती रहती है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर रहता है, सीधा धूल मिट्टी आपके बालों में जाती है, अगर आप ठीक प्रकार से ध्यान नहीं रख रहे हैं, सफाई नहीं कर रहे हैं, तो इसकी वजह से भी बाल सफ़ेद होने शुरू हो जाते हैं। और इन स्थितियों को बदल के ध्यान रख के बाहर निकल रहे हैं तो आप कुछ बांध सकते हैं, कवर कर सकते हैं, अधिक समय तक धूप में रहते हैं तो भी आप कुछ ढक सकते हैं। तो इस प्रकार से अपने लिए एक उचित व्यवस्था आपको करनी होगी। ऐसा अगर करते हैं तो ये कारण भी आप ठीक से संतुलित कर लेते हैं, बदल लेते हैं, तो इसमें लाभ होना शुरू हो जाएगा। इससे आगे बढ़ते हुए जो तीसरा कारण है वो है पोषण। अगर पोषण ठीक प्रकार से नहीं मिलेगा हमारे शरीर को तो निश्चित रूप से शरीर बालों को भी ठीक प्रकार से नहीं रख रख पाएगा, क्योंकि हमारे शरीर का सीधा सा सिद्धांत यही है कि जो सबसे आवश्यक है उसकी पूर्ति सबसे पहले की जाए। शरीर में बहुत सारे अंग हैं, बहुत सारे संस्थान हैं जो कि क्षण भर के लिए भी रुकें तो वो हमारे लिए घातक हो जाएगा, हमारा जीवन समाप्त हो जाएगा। लेकिन अगर आप बालों की बात करते हैं तो ये हमारे बाहरी हम कैसे दिखते हैं या फिर थोड़ा अगर इसका बात करें तो हमें प्रोटेक्ट करने के लिए भी कहीं ना कहीं होते हैं, लेकिन उतने अनिवार्य नहीं हैं जितने कि दूसरी कार्य प्रणालियां हैं शरीर की। तो शरीर में अगर पोषण कम जाता है तो जो पोषण शरीर को मिल रहा है उस पोषण को शरीर कहाँ लगाएगा, जो कि अनिवार्य है चीजें उनको करने में लगाएगा। यहाँ पर पोषण कम जाएगा तो बाल हमारे ठीक से रहेंगे नहीं। तो आपको पोषण का ध्यान रखना है और इसमें आपको ध्यान रखना है कि पूर्ण आहार लेना है जिससे कि विटामिन सही मिलते रहें, प्रकृति से सीधा प्राप्त होने वाले आहार। आहार की अवधारणा के विषय में हम अलग से भी आपका मार्गदर्शन इस चैनल के माध्यम से अवश्य करेंगे, लेकिन अभी यही समझें कि पौष्टिक आहार ग्रहण करना है, सात्विक आहार ग्रहण करना है, सही मात्रा में भोजन ग्रहण करना है। शरीर ठीक होगा तो सही पोषण जाएगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा ये भी समझ लें कि पोषण किस तरीके से जाता है। पोषण जाता है रक्त के माध्यम से, ब्लड सर्कुलेशन के माध्यम से ही जो भी न्यूट्रिशन है वो किसी भी अंग तक पहुंचते हैं, अंग स्वस्थ रहते हैं। तो अगर आप वो अभ्यास करते हैं योग के अंतर्गत जो कि आपके ब्लड की सप्लाई जो है वो आपके सर की तरफ बढ़ा देते हैं, तो निश्चित रूप से बालों में अच्छे बदलाव दिखाई देंगे, बालों की चमक बढ़ेगी, बाल झड़ने कम हो जाएंगे और अगर सफ़ेद हो रहे हैं तो वो भी निश्चित रूप से ठीक होंगे। लेकिन इन अभ्यासों को कैसे करना है वो थोड़ा समझ लेंगे और थोड़ा अधिक समय तक रुकने की कोशिश करेंगे इन अभ्यासों में। इस श्रृंखला में जो हमारा प्रथम अभ्यास है वो है पश्चिमोत्तानासन। पश्चिमोत्तानासन का अभ्यास आपको करना है। इस प्रकार से आपको सबसे पहले दंडासन की स्थिति में आ जाना है और यहीं से आपके आपको अपने हाथों को इस प्रकार से सांस को अंदर भरते हुए ऊपर उठाना है और फिर सांस को छोड़ते हुए आपको धीरे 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 आगे की तरफ जाना है और इस स्थिति में जाकर के कुछ समय तक रुकना है। कुछ समय रुकने के बाद फिर से आप वापस आ जाएंगे और इससे आगे का जो हमारा अभ्यास है उसकी ओर बढ़ेंगे। इससे आगे का अभ्यास जो विशेष उपयोगी रहेगा वो है कंधार आसन का अभ्यास। कंधार आसन के लिए आप यहीं से थोड़ा आगे जाएं और पीछे की तरफ लेट जाएं। लेटने के बाद आपको अपने एंकल को इस प्रकार से पकड़ लेना है दोनों हाथों से और धीरे धीरे अपने पेल्विक को ऊपर उठाना शुरू करना है। देख लेंगे इस प्रकार से आपको धीरे धीरे ये अभ्यास करना है। यहाँ पर कुछ समय तक रुकना है, फिर सांस छोड़ते हुए आपको वापस आना है। मैंने पहले ही कहा कि प्रत्येक आसन में कुछ समय तक ठहरने की, रुकने की कोशिश करनी है, तभी इन आसनों से आपको ये लाभ मिल पाएंगे। इससे आगे बढ़ते हुए आपको करना है पर्वतासन। पर्वतासन के लिए आपको वापस धीरे धीरे बैठना है और यहीं से पीछे की तरफ अपने पैरों को ले जाना है, हाथ आगे जमाने हैं और यहीं से पैरों को पीछे ले जाते हुए इस प्रकार से स्थिति में आ जाना है। पैरों के बीच में थोड़ा सा अंतर रखें, आपकी गर्दन, आपका सर दोनों हाथों के मध्य में, कंधों को थोड़ा नीचे की तरफ ले जाएं, आपके पैरों की एड़ियां भूमि से, मैट से स्पर्श रहें और इस स्थिति में आपको रुकना है। सामान्य श्वास पर श्वास चलता रहे और इस स्थिति में भी कुछ लंबे समय तक रुकेंगे। कुछ व्यक्तियों को इस स्थिति में रुकने में कुछ असहजता हो सकती है, लेकिन इसका थोड़ा एक विकल्प भी मैं आपको बताता हूं। आप इस प्रकार से थोड़ा सा अभ्यास में बदलाव करते हुए भी कर सकते हैं।
अपने हाथों को इस तरह से मोड़ते हुए नीचे रखेंगे, पैरों को वापस थोड़ा सा आगे और भूमि से अपनी एड़ियों को स्पर्श रखने की कोशिश करें और इस स्थिति में कुछ समय तक रुकें। कुछ समय रुकने के बाद यहीं से आप वापस आ जाएंगे और घुटनों को नीचे रखेंगे। घुटने नीचे रखने के बाद यहीं से पीछे और आगे का अभ्यास हम करेंगे शशांक आसन का अभ्यास। इसके लिए फिर से हाथों को ऊपर उठाएं, सांस पूरा बाहर छोड़ें, सांस बाहर छोड़ते हुए आगे की तरफ जाएं और यहां जाकर के भी रुकें। कुछ समय रुकने के बाद धीरे धीरे से हाथों को वापस ऊपर उठाएं और बगल में ला करके रखें। इससे आगे बढ़ते हुए एक और महत्वपूर्ण अभ्यास जो कि विशेष लाभ आपको देने वाला है, उसके लिए आपको इस प्रकार से अपने पैरों को थोड़ा सा अंतर पे रख लेना है। इस तरह से पैरों को रखने के बाद आपको यहीं से हाथों को नीचे की तरफ ले जाना है और इस प्रकार से नीचे हाथों को रख लेना है। गर्दन को नीचे बिल्कुल ढीला छोड़ दें और इस स्थिति में रुकें। इस अभ्यास को करने में जिन बंधु को कुछ कठिनाई हो वो इसको थोड़ा सरलीकृत भी कर सकते हैं। इस प्रकार से दो ब्रिक ले सकते हैं और इनको सामने रख के दोनों हाथों को इनके ऊपर इस प्रकार से रख सकते हैं। ये काफी सरल आपके लिए हो जाएगा। और उसके बाद फिर गर्दन को ढीला छोड़ें और नीचे की तरफ। श्वास पर श्वास की क्रिया इस अभ्यास में निरंतर बनी रहे, ये अच्छा है। और इन अभ्यासों को आपको शुरुआती समय में अगर आप एक मिनट दो मिनट तक कर पाते हैं तो ठीक है, लेकिन अवधि को बढ़ाते हुए आपको धीरे धीरे तीन मिनट चार मिनट तक लेकर के जाना है। इन अभ्यासों को निरंतर करना है। साथ ही साथ आपको नाड़ी शोधन प्राणायाम का अभ्यास करना है। ये भी ब्लड सर्कुलेशन के लिए भी महत्वपूर्ण है। एक शांति बनी रहे ये भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर चिंता तनाव रहेगा किसी भी तरह का, नींद सही से नहीं होगी आपकी, तो नींद का और चिंता तनाव का भी विशेष इस पर प्रभाव पड़ेगा, बाल और ज़्यादा सफ़ेद होते चले जाएंगे। इसको ठीक करने के लिए नाड़ी शोधन प्राणायाम विशेष उपयोगी है। इसके लिए अलग से मार्गदर्शन किया गया है, क्योंकि इसमें अगर हम कम शब्दों में कहेंगे तो ठीक प्रकार से व्याख्या नहीं हो पाएगी। इसके लिए पहले से एक वीडियो बनाई गई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्राप्त हो जाएगा, वहां पर जाएं, नाड़ी शोधन का अभ्यास भी करें, उसको ठीक से समझें। इन अभ्यासों को अगर करते हैं और आहार का ठीक ध्यान रखते हैं तो कुछ ही समय में ये समस्या समाप्त होनी शुरू हो जाएगी। साथ ही साथ ध्यान रखें कि कुछ बंधु मैं देखता हूँ, लड़कियां भी लड़के भी, बालों को सूखा रखते हैं, बालों में तेल नहीं लगाते, तो कम से कम रात्रि में तो तेल ज़रूर लगाएं। सुबह उनको आप धो सकते हैं या फिर हफ्ते में एक अच्छे से मालिश करें, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रात्रि में प्रतिदिन और हफ्ते में एक दिन अच्छे से मालिश किसी से करा सकते हैं अगर स्वयं नहीं कर पा रहे हैं। नारियल के तेल का प्रयोग कर सकते हैं। नारियल के तेल में बादाम रोगन डाल करके अगर प्रयोग करते हैं तो इससे बालों को विशेष पोषण प्राप्त हो जाएगा और बाल बहुत अच्छे से आपके ठीक रहेंगे और अगर सफ़ेद बाल हैं भी तो वो भी काले होने शुरू हो जाएंगे। अपेक्षा है आपको ये सारी जानकारी ठीक से समझ आ गई होगी और इसको आप प्रयोग भी करेंगे। यदि प्रयोग करते हैं तो विशेष लाभ निश्चित रूप से प्राप्त होंगे। सभी के लिए प्रार्थना, सभी के लिए मंगल कामना। आज के लिए इतना ही। ओम नमः शिवाय।